लेंग्जिज यानि कि जुबान बहुत ही बुन्यादी हैसियत रगती है किसी भी कॉंटेंट में जब भी आप कॉंटेंट लिखेंगे जारी सी बात हो किसी जुबान में लिखेंगे और यह बहुत ज़दा डिपेंड करता है कि आपकी जुबान में लिख रहे हैं और आपकी ओडियन्स के जुबान में पढ़ना चाहती है अगर आप ऐसी जबान में लिखे हैं जो आपकी ओडिन्स समझती ना हो या पढ़ना ना चाहती हो तो आपको छोड़ के जा सकती है तो हमने यह ध्यान में रखना है कि जब भी हम content create करें हम उसको proper language भी decide करें और language मेंशा decide होती है audience के साथ so language इस तरह से एहमियत की हामिल है कि for example अगर मुझे पश्टो नहीं आती और मैं आपकी website पर आया हूँ जो के पश्टो में है तो मैं इसको शहर्द ना समझ पाऊ हूँ और मैं आपको छोड़ के जा सकता हूँ और अगर इसी तरह से आपको French नहीं आती है और मेरी website पर आएंगे तो आपको कुछ समय नहीं आएगे और आप छोड़ के चले जाएंगे so अगर मेरी product सिर्फ French people के लिए है तो फिर तो ठीक है कि मैं चाहता ही नहीं हूँ कि कोई और मेरी website के ओपर आए लेकिन अगर website जेनरल है जिसमें हर जबान की लोग आके शॉपिंग कर सकते हैं बाय कर सकते हैं तो लेंग्विज एक बड़ा मसला बन सकती है normally जायतर जो इंटरनेट है वो English language में है पर बहुत सारी websites या बहुत सारी company यह पसंद करती है कि वो जिस मुलक में काम कर रही है उस मुलक की language को भी वो यूज करना चाहती है so internationally इसका बहुत ज़़ा रिवाज है पाकिसाने भी आपने देखा होगा कि अगर आपने कोई website देखी है तो possibility है कि अर्दू में भी उसका version हो नहीं तो अर्दू अखवाद तो आपको बहुत सारे मिल जाते हैं so language में आपने जो चीज़ें द्यान में रखनी है वो तकरीबरण तीन है तीन चीजां को आपने द्यान रखना है जिसमें सबसे पहली ग्रैमर है अगर आपकी ग्रैमर ठीक नहीं है अगर आपको लिखना नहीं आता आपको जुम्लह प्रापर नहीं है चाहिए वो इंग्लि यह understand कर ले कि इनको तो लिखना भी नहीं आता, वो आपकी product को नहीं देखेगा, वो आपको वैसे ही छोड़ के चला जाएगा, so language बेतर होगी, तो आपकी sales होगी, अगर language बेतर नहीं होगी, content बेतर नहीं होगा, तो इसी तरह से आपको sales भी, जो है, वो lose करनी पड़ सकती है, दूसरी चीज़ जो important है, language के अंदर वो है, spellings, spellings अगर आपकी गलत है, website के अपर, तो वो भी आपकी non-seriousness को show करती है, so आपने make sure करना है, कि जो भी आप words लिखें, कम असकम उनके spellings ठीक हो, और वो जो है, पढ़ने वाले को गलती नजर ना आए, तो एक image create हो जाता है, ल तरह से है कि अगर मैं आपसे बात करूँ और मुझे जुमला बनाना ना आए, मुझे बात अच्छी तरह से करनी ना आए, तो क्या आप मुझे से product खरीदेंगे, अगर मैं आपको कुछ बेचने भी आऊ, तो जब तक मैं आपसे बात करना सही तरह नहीं सीखोंगा, तो मैं content बहुत qualitative हो सकता है, लेकिन हो सकता है कि आपकी audience को लगे कि यह तो बिल्कुल basic सा content है, इसमें quality नहीं है, तो quality को आप में खुद ensure करना है कि आप क्या लिख रहे हैं, वो किस language में लिख रहे हैं, और उसकी again उसमे qualitative measures क्या लिए हैं आपने, उसमें meat कितना है, यानि कि उसमें कितनी जान है आपके content में, अक्सर हम यूज के article पढ़ते हैं और आपको लगता है कि बस पढ़के मज़ा आगया, वो पढ़के मज़ा इसलिए आता है कि उसमें इल्फास का जो चुनाओ होता है, वो बड़ा अच्छा होता है, वो बड़ी अच्छी language में लिखी भी होती है लेकिन अक्सर आपको पढ़ने के बाद लगता है कि ये तो किसी बचे ने लिखी है, वो बेसिकली ये ही judgments हमारे audience भी देख रही होती है, और जब हम website की बात करें, तो हमारी website चुनके global है, कोई भी visit कर सकता है, तो हमें ये बड़ा ध्यान में रखना पड़ता है कि जो भी जिस language का visit करें, वो उसको properly पढ़ सके, समझ सके, और कम असकम उसमें ये गलतिया नहीं होने चाहिए, इसके बाद एक और बड़ा important factor जो हमने जिकर किया हो है localization, यानि कि local language, अगर आपको लगता है कि आपकी audience एक local जबान बोलती है और वो prefer करती है एक general यानिक English जबान के ओ पर तो आप definitely उसको अपनी language में लिखें, क्योंकि इससे आपको retention काफी मिलेगी, पढ़ने वाले को असानी होगी पढ़ने में और वो जितनी देर आपकी website में रुकेगा, जितना ज़्यादा आपको पढ़ेगा, वो उतनी possibility है कि आपसे ही buy करेगा, तो अगर आप पाकिसान इस तरह से यह होता है कि आपको multilingual websites बनाने में असानी होती है, multilinguals का मतलब मुखलित जबाना में website जो के अकसर आपने देखी होगी, उसमें यह होता है कि आप एक जबान में पढ़ते हैं language उसके content को लेकिन फिर आप साथ ही दूसरी जबान में भी जा सकते हैं, जो same content ट्रा झाल